ये कहानी शुरू होती है ते, तेरह हज़ार साल पहले तेरह हज़ार साल पहले। यहाँ पर जो सभी इंसान थे उन लोगों ने अपनी साधना शुरू करी। उन लोगों को वहाँ पर पता चला कि वो लोग अपने आसपास की एक्सटर्नल जो एनर्जी होती है उसका यूज़ करते हुए वो अपने आप को ताकतवर बना सकते हैं और उसी को अपने अंदर एब्जॉर्ब करते हुए वो लोग अपनी साधना को आगे बढ़ाया करते थे। धीरे धीरे करते हुए वो लोग ताकतवर होते गए और एक दिन वो लोग शूरवीर बने। लेकिन ऐसे ही ये सारा काम चलता रहा। लेकिन कुछ समय बाद में जब यहाँ पर एनर्जी की जो ज़रूरत वो बढ़ने लगी तो उसके बाद में वहाँ पर हर एक तरफ़, हर एक अलग अलग देशों के अंदर ये फाइटें शुरू होने लगी। इन लड़ाई को शुरू होने की वजह से आसपास के अंदर हर एक तरफ़ खूनी दरिंदे और यहाँ पर खून ही खून बिखरा रहता था। उस जगह पर पता चला कि इस दुनिया के अंदर, इस इन इंसानों के अंदर कितने सारे सूरवीर होंगे, कितने सारे सूरवीर थे जिन्होंने अपनी ताकत को बहुत ज़्यादा बढ़ाया। हालाँकि ये कहते कहते यहाँ पर वेदांत रुक जाता है तो वहीं दूसरी तरफ़ रुद्र बिल्कुल शांति से, चुपचाप से उसकी वो बातें सुन रहा था। रुद्र यहाँ पर अभी अपने उन सभी शब्दों को सुनना चाह रहा था। बात कुछ ऐसी थी कि उसे अब इस कहानी के अंदर अच्छा लग रहा था। टीचर रुक क्यों गए? बताइए ना, क्या हुआ था आगे? उसके साथ में यहाँ पर वेदांत बताता है, लेकिन हुआ कुछ ऐसा, जब यहाँ पर सभी लड़ाई कर रहे थे तो उस वक्त हर एक तरफ़ अराजकता फैली हुई थी, लेकिन उस चीज़ का फ़ायदा यहाँ पर उन्होंने उठाया। उन्होंने? उन्होंने किसने टीचर? यहाँ पर रुद्र अब बिल्कुल शांति से अपनी आँखों को गड़े वहीं पर देखने लगता है। वो वो और कोई नहीं, राक्षसों का सरदार था। क्या? राक्षसों का सरदार? आ, आप कहीं डेमन लॉर्ड की बात तो नहीं कर रहे? हाँ वही वही। उनके आते ही यहाँ पर हर एक तरफ़ पूरी तरह से खूनी दरिंदे और खून से भरे हुए हर एक राक्षस फैलने लगे। बहत्तर राक्षसों का ये एक अलायंस था। बहत्तर राक्षसों ने यहाँ पर अपने अंदर से अपनी डेमोनिक एनर्जी बाहर निकाली, जिसकी वजह से आसपास के अंदर किलिंग फ़ील्ड हो चुका था। उनकी किलिंग फ़ील्ड के अंदर जो कोई भी इंसान आया करता, वो यहाँ पर अपने रैंकिंग के हिसाब से ताकतवर राक्षस बन जाया करता था। सौ दिनों के अंदर अंदर जब वो जहरीली गैस, जिसको यहाँ पर किलिंग इंटेंट एनर्जी कहा जाता है, वो एनर्जी आसपास में फैली तो उसके बाद में आसपास कोहराम छा जाता है। लेकिन वो तो अच्छा था कि यहाँ पर ये जो एनर्जी थी, वो सौ दिन से भी कम के लिए फैली हुई थी। अगर यहाँ पर उस जगह पर वो एनर्जी रुकती नहीं तो उसके साथ में क्या होता? सबके सब वहीं पर ही विलुप्त हो जाते और इंसानी प्रजाति का नामो निशान मिट जाता।
यहाँ पर वेदांत जब ये शब्द कह रहा था तो उसके साथ में उसके माथे की नसें साफ़ साफ़ उभर रही थी। उसकी आँखें अंगारों की तरह जलने लगी थी। उसकी पुतलियाँ छोटी हो गई थी और वो बहुत ज़्यादा गुस्से में लग रहा था। तो वहीं दूसरी तरफ़ रुद्र भी उस बातों को अपने मन के अंदर ले रहा था, क्योंकि वास्तव में उस चीज़ को वह समझ पा रहा था, क्या हो रहा था और क्या नहीं हो रहा था। यहाँ पर वेदांत बताता है, इन सभी राक्षसों ने हमारी पूरी इंसानियत को खत्म करने के लिए यह सब कुछ चला। लेकिन फिर अचानक से उस जगह पर हमारे ये छह अलायंसेस का काम शुरू हुआ। ये समय था छह हज़ार साल पहले का, क्योंकि उस जगह पर जब ये समय शुरू हुआ तो उसके साथ में ही हम लोगों ने अपने टेम्पल्स बनाने शुरू कर दिए। इंसानों ने अपने अलग अलग गिल्ड्स को बनाया और उसके बाद में इन छह टेम्पल्स को इकट्ठा किया गया। हालाँकि जब इन छह टेम्पल्स को बनाया गया तो इन टेम्पल्स को भी यहाँ पर एक शहर कहा जा सकता है। ये आसपास के एरिया को संभाला करते हैं और अपने आसपास की जनता का ध्यान रखा करते हैं। लेकिन इनके अंदर भी अलग अलग तरीके से पावर्स छिपी हुई होती है। इन पावर्स के बारे में तुम्हें बाद में जाकर पता चलेगा कि आखिरकार इनके पीछे थ्रोन, जिसको थ्रोन किया जाता है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल हो सकता है। यह शब्द कहते कहते यहाँ पर उसकी एनर्जी बाहर निकलने लगती है, लेकिन वो अपनी एनर्जी को वहीं पर ही दबा देता है। उसके साथ में ही अब वो उसे बताता है, अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक शूरवीर क्या होता है। शूरवीर एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसी मशीन या फिर एक ऐसा योद्धा होता है जो यहाँ पर अपने लिए नहीं, अपने आसपास के सभी लोगों के लिए काम किया करता है, अपने आसपास के प्रियजनों को बचाया करता है, अपने आसपास के इंसानों को बचा कर रखा करता है। और सबसे बड़ा जो काम होता है उनका ये होता है कि यहाँ पर उन्हें राक्षसों से अपने आप को छुटकारा पाना होता है। हमें सबसे पहले यहाँ पर क्या करना होगा रुद्र? टीचर, मुझे लगता है कि हमें राक्षसों को मारना होगा। हाँ, मारना होगा इन सभी को बहुत अच्छी तरह से दौड़ा दौड़ा कर, क्योंकि इन लोगों ने जो हमारे साथ में किया है वो और किसी के साथ में नहीं होना चाहिए। क्या तुम इसके लिए तैयार हो? क्या तुम यहाँ पर अपने इंसानों को बचाने के तैयार हो? तो रुद्र कहता है, जी टीचर, मैं तैयार हूँ। मैं भी एक बहुत ज्यादा पावरफुल सूर्य बनने वाला हूँ और जब मैं पावरफुल सूर्य बन जाऊँगा तो उसके साथ में इन सभी राक्षसों को दौड़ा दौड़ा कर मारूँगा। हम्म, बहुत अच्छे। अब यहाँ पर हुई ना ये बात। उसके साथ में वेदांत उसको देखते हुए कहता है, देख लो अब यहाँ पर तुम्हें सब कुछ जान लगानी होगी, क्योंकि अगर हम लोग उनको नहीं भगाते तो उसके बाद में तुम्हारी माँ का क्या होगा। रुद्र, तुम्हें पता है ना तुम्हारी माँ नहीं बच पाएगी अगर उन्होंने अटैक कर दिया तो। लेकिन ये शब्द सुनते ही अचानक से रुद्र के अंदर से एनर्जी निकलना शुरू हो जाती है। ऐसा लग रहा था कि वो किसी पल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन उसी चीज को देखकर वेदांत एक हल्की सी मुस्कान देता है। हम्म, बहुत अच्छे।
लेकिन फिर उसके साथ में अपनी एनर्जी साथ में उसकी उस एनर्जी को वहीं पर दबा देता है, क्योंकि अचानक से उस चीज का सेंस कहीं और भी होने लगता है, लेकिन उसी चीज को वो वहीं पर ही दबा देता है। इतना कहते कहते ही यहाँ पर अब वो रुक जाता है और उसके बाद में कहता है, ठीक है रुद्र, आज के लिए इतना ही बहुत है, अब बहुत ज्यादा देर हो चुकी है, कल सुबह यहाँ पर हम उन सभी बातों का परीक्षण लूंगा जो मैंने तुम्हें आज बताई है, तो अब कुछ खा लेते हैं। इतना कहने के साथ में वेदांत जल्दी से अपना हाथ हिलाता है, जैसे ऐसा करता है कि अचानक से उसके सामने टेबल पूरी तरह सज जाती है और उसके बाद में वो चावलों को अपनी एनर्जी साथ में गर्म कर देता है। रुद्र ये लो। उसके साथ में जल्द ही रुद्र के सामने वो सारा खाना आ गया था, लेकिन जैसे रुद्र वो सारा खाना देखता है तो उसके साथ में ही वो थोड़ा सा मायूस था। वो अपने सर को नीचे झुकाए बैठे हुए था। रुद्र क्या हुआ, खाना खाओ, क्या कर रहे हो तुम? तो उसके साथ में ही टी, टी, टीचर, यहाँ पर जो रुद्र था जल्दी से अपने घुटनों के बल बैठ जाता है और उसके साथ में ही वो अपना सर नीचे झुकाए बैठा हुआ था। रुद्र ये तुम क्या कर रहे हो, क्या तुम पागल हो? यहाँ पर हम लोग ऐसे सोल्जर बनेंगे क्या? क्या तुम ऐसे सूरवीर बनना चाहते हो? शूरवीर कभी भी अपने घुटनों को किसी के सामने नहीं देखता है। ऐसे तो तुम यहाँ पर किसी भी हमारे दुश्मन के सामने चले जाओगे और घुटने टेक दोगे। रुद्र उठो, वरना तुम्हें मैं यहाँ पर नहीं छोड़ने वाला। वेदांत जैसे यहाँ पर रुद्र को ऐसे घुटने टेकते हुए नीचे देखता है तो उसके साथ में वह हैरानी से और गुस्से के साथ में उससे कहने लगता है, लेकिन वही रुद्र उठता नहीं। टी, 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 टीचर, मैं मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। यहाँ पर रुद्र उससे कहता है, हाँ कहो क्या बात है, अगर अब तुम नहीं उठे ना तो मैं तुम्हें यहीं पर ही मार डालूंगा। वेदांत अपने दिल के अंदर कुछ सेंसर को दबाते हुए उससे कहने लगता है। तो उसके साथ में रुद्र कहता है, टी, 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 टीचर मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ, क्या मैं यहाँ पर इस आधे खाने को खा सकता हूँ? क्या मैं यहाँ पर आधे खाने को खाकर रह सकता हूँ? आधा? लेकिन क्यों, तुम्हें पूरा खाना खाना चाहिए, तुम्हारी ट्रेनिंग में काम आएगा। तो उसके साथ में रुद्र कहता है, ले, लेकिन टीचर मैं मैं तो खाना खा लूंगा, लेकिन मेरी माँ का क्या? मैं मेरी माँ ने खाना नहीं खाया, हम हम ऐसा खाना खा ही नहीं सकते हैं। तो इसी वजह से मैं सोच रहा हूँ कि मैं यहाँ पर है ना आधा खाना खा लूंगा और उसके बाद में जब हफ्ते के अंदर मैं घर जाऊंगा तो वो सारा खाना मैं वहां पर ले जाऊंगा, माँ को बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पर रुद्र उससे कहता है। लेकिन जैसे ही वेदांत वो शब्द सुनता है तो उसके साथ में ही उसका दिल वहां पर बैठ सा जाता है और वो निराश हो जाता है और उसके साथ में कहता है तो तुम तुम ये खाना खाओ, और इतना कहने के साथ में वहां से बाहर चला जाता है। वहां जाकर यहाँ पर वो जल्दी से उस गेट को बंद कर लेता है और ऊपर की तरफ देखने लगता है। वो चुपचाप सा था, ऐसा लग रहा था जैसे कि उसके दिल के अंदर बहुत ज्यादा ही खतरनाक तरीके से कुछ इमोशंस को ट्रैप कर कर रखा गया था। ऐसा लग रहा था वेदांत किसी चीज से बहुत ज्यादा ही परेशान था। ये ये क्या इसको इसको मैं क्या सिखाऊं? इसके अंदर वो सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर चाहिए। इसके अंदर दृढ़ता, प्रेम, न्याय, बलिदान, निष्पक्षता, साहस, करुणा, ईमानदारी, शील, ये सारी चीज़ें तो उसके अंदर भरी हुई है। तो मैं मैं इसको क्या सिखाऊं? ये ये तो पहले से ही एक जन्मजात सूरवीर है। वेदांत ऊपर की तरफ़ देखते हुए कहता है, आखिरकार तुम तुमने इसको कैसे बड़ा किया है? यहाँ पर वेदांत कहता है, लेकिन इतना कहने के साथ में ही वो फिर से अंदर चला जाता है। वहीं उसको आते हुए देखकर टीचर क्या क्या आ, मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ? तो उसके साथ में वो कहता है, तुम चिंता मत करो इसकी, तुम खाना खाओ और रही खाने की बात तो मैं तुम्हारी माता के इसको किसी से कहकर ज़रूर बुला दूँगा। तो इसी वजह से यहाँ पर तुम्हें इसके बारे में चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, समझ गए? चलो खाना खाओ, तुम्हारी ट्रेनिंग का समय भी होने वाला है और इसीलिए तुम्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है, समझ गए? इतना कहने के साथ में वेदांत फिर से बाहर चला जाता है और उसको बाहर जाते हुए देखकर यहाँ पर रुद्र खुश था। ये, ये क्या सच्ची में मैं ऐसा कर सकता हूँ? तो उसके साथ में रुद्र दबाकर चबाकर खाना खाने लगता है। Thank you thank you teacher, thank you Balja teacher, आपने मुझे इतना अच्छा टीचर दिया है, ये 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 बहुत ज़्यादा अच्छे हैं।